नमस्कार दोस्तों, नग्याड मैं आपका फिर से सुवा करते हैं, मैं हूं सुसाइटी दामें, और आज हम सीखेंगे कि किसी अबजेक्ट को बैंड करके कैसे बनाए जाता है सबसे पहले इस अबजेक्ट कमांड से बना लेंगे, इसको इस तरह से बैंड करके मौड देंगे, इसमा माल पास यहां पांच की रेडेस है, और 90 डिग्री पे इसको बैंड करना है, तो देखते कैसे होगा यह, इसके लिए सबसे पहले हमें, रिवोल कमांड से बना ले तो पुर्वा ले से को, हमने ले ले लिए सेंटर लाइन, स्केच, फिर सेंटर लाइन, उसके बाद में हमने स्कूर, विर पोईंट लाइन लेके, दो ना तरह लाइन कीच के, इसको बना लेंगे, और इन दोनों को इक्वल कर देंगे, इससे की दोन तरह से इक्वल हो गया, और सिर्फ दैमेंचन देनी है, होगा 31.5, और यहां से यहां तक की जो डिस्टेंस है, 75 है, सब्सक्राइब करें, और यहां से यहां तक का जग्याप है, वह एक्वल का इस्टेंस, एक्वल है, सब्सक्राइब कर लेंगे, और को लिनियर कर देंगे, उसके आद में, पीचर में जाके, रिवल्व कर लेंगे, इसमें चमफर होगे रहा है, वह भी लगा सकते हैं, जैंफर लगा दियां, अब क्विश्कराइब करना यह अद्रेक्वल लेंगे, पहरे होगे, इस अन्मृष प्रेट कर समयवार लेंगद, प्रेट अंपर लेंगे, यह अद्रीध जेंगे, तो, तो, तौध़ लेंगे, वह तैयार हो गया है, अब इसको करना बैंट, तो पहले हमें देखना पड़ेगा किया में कितना एरिया को स्ट्रेट रखना है कितना एरिया को बैंड करना है यहां पे इंगल होगा 90 इंगरी इसको बैंड करना है अगर हम इसको 90 इंगी प्लैन करते हैं तो अंको दिख्राव कुछ पुरा हिस्सा गोल हो गया तो कुछ हिस्चा इसमें स्ट्रेट रहेगा तो अगर में इसको पॉइंट को पकड़ेके अंदर की तर्फिरेके जाओ तो वह स्ट्रेट होना स्टार्ट हो गया है तो कितना हिस् अगर हिसाब की ताम लगाना पड़ेगा थोड़ा शाओ उसके लिए आपने इसकेश कमार्ण को थोड़े देखेट तो तो इसकेश में हम देखतें किस तरह से पता चलेगा हमें कितना हिस्सामें स्ट्रेट रखना और कितना हिस्से को ब्रैड करना है तो हमने एक रफ ली लाइन लेके स्केज कर लिया इन दोने लाइन को इक्पल कर लिया और यह जो टोटल है 31.5 प्लस 6 तो यह टोटल 37.5 है जैसे कि यह मैं देखा है तो वह 31.5 और इसका मैं हाफ ले ले लेता हूं लिए इतना इससा किसे यह थरे से होगे सबसक्तिक तकी बात कर रहा हूं जिए अभिस सब्सक्राइब लगी paling आवρι है इसकी बाध करते बनाच इसमें लगी है कि बलीट करने कि अ पर यहां पर पाइप दिन दिल्या किन लगे देखलगे आउं पूंसकी है है अब इसको फिलेट कर देते हैं तो यह इतना नहीं था टोटल 75 आना चाहिए उस ब्रेंड को लगा करके यानिक इस रेडिस को लगा के टोटल 75 आना चाहिए तो इसके लिए क्या करेंगे नbeansंज में जैंगे पाथ लांट लाइंगे इस लाइन को स्नाइ तो एम चाहिए यह तो यहां पेसे जीएंड़ को आप यह दोना इक वल है इसके वेज़े दोना पसे पोल है इसकी लेंद्ध देखते कितनी बचेगी तो डायमेंशन ले लिए खाली इस लाइन की देखते हैं इस खाली लाइन की बच्री लाइन से 33.57 बच रहे है तो हमें कितना हिशा स्टेट रखना है और बचा को चाहिए से 90 डिग्री पे बैंड कर देना है तो आप वाली फाइल के दुबारे से और यहां गये इंसर्ट पीचर पीचर के अंदर फ्लैक्स हमें गरना है बैंड की सब सब्सक्राइब को इसको इदर से आगे बराते हैं और में रखना 33.57 नाइटी डिग्री पैंड करना है इस इधर से इधर भी 33.57 और यहां रखने है पार्ज की रेडियोस के गरेंगे कि यह बैंड कमान से अगर आपको मारे यह वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक करें और लोगों को दिखाने के लिए सेर करें और अगर आप नए हमारे चैनल पर तो प्लेज मारे चैनल सस्क्राइब करें थेंक्यू